वाईगुर जी का खालसा वाईगुर जी की फते स्टैपिंग स्टोन पंजाबी रीडर छेवेच तो आनुसार्यानों निगी जी आयां मैं अर्शंदर पालकॉर आज तो आड़ेले पार्थ नंबर अठाई लेके हाजर हां चलो चलिए नमापार सिखिए साड़ा आज दा पार्थ है पंजाबी गिंटी अते गुर्मुखी नंबर ए साड़ा एक वक्रा वक्री तरह दा पार्थ है जिस्तरा तुसी देख रहे हो कि तुसी एदे वेचे सिर्फ नंबर्स दी गाल करनी है पहला ज़दो तुसी नंबर सिख दे सी तो तो आड़े ओहो एक पाठ दा हिस्सा हन सान् थोड़े ले नंबर तुसी ओ देवेचे सिखदे सो पार ए जड़ा पाठ है यनवे घंधी दा पाठ है ते देवेचे खास द गिंथी ओना नंबरा दी है जड़े के सिख्खी देवेचे, सिख्थ हास देवेचे बहुत महत्तपुर नंबर ने, तुसी देखो, राइट इस नंवर्स इन गुर्मुखी नंवर्स, and then the numbers as year, and then just numbers. These are important dates of गुर्गधी, of the सिख्ख गुरुस, except 1469, this date is गुर्पुरव अफ गुरुनानक देवची. So, 1469, 1489, एक गुरुनानक सहब जी दे प्रकाश पुरुब दी उना दे जनम दी तरीक है. So, तानु सार्यानु एपता हुएगा के गुरुनानक सहब जी दा प्रकाश पुरुब चौदास पुरुब इस भीच होया सी. So, होन आप होर इंपॉर्टन देट जरिया के गुरुगधी, गुरुषएप जी दी, गुरुगधी, नालसवंधत देट्स ने उनान तुसी सिखोगे. In the last box, write the year you are born in and then the two ways as year and then just numbers. So, उस्तो बाद इनो तुसी गुरुमखी देवच लिख देवच जेड़े के तुसी देख देवच कुछ नंबर, Arabic numbers देनाल, मिल दे, जुल दे, कुछ नंबर युटनीक ने, तुसी पहला सिखे होय ने, तु आनो आदे हान लिखने. So, 1489 तुसी दे लिखोगे, गुरुमखी देवच देवच, फिर 1489 as a year, जिस्तरा असी इस साल दी गाल करिये हुन, हुन केड़ा साल चाल रहा ते असी कमांगे 221, ठीक है? So, उस्तो बाद जदो तुसी अथे नंबर लिखोगे ता तुसी लिखोगे, 1489, पहला 1489, हुन 1489, ए तुसी असरा नंबर लिखने हान. अगला नंबर, 1589, एक गुरु नानिक साहब जी दे जोती जोत समौन दा जिड़ा है साल सी, ए दे वेच गुरु अंगत पाथशानू, दूसरे पाथशानू, गुरु नानिक साहब जी ने, गुरु थापया सी, उनानू गुर्गदी बक्षी सी. सो उस्तो बाद एस्तरा ही नंबर हन, गुरु नानिक साहब जी तुसी पिछले पाथ़ा मेंच पढ़के आये होगे, ते कई नंबर तो आनू त्यान होनगे, पंद्रासो बाई, पंद्रासो चोहत्तर, पंद्रासो इक्यासी, सोलासो छे, सोलासो चताली, सोलासो इकाहट, सोलासो पैहंट, सोलासो पजैतर, सोलासो नंडेन में, स्तारासो आठ, सो असी एथे नंबर, गुरुम की नूमल्स लिखने हान, एथे तुसी एये येर तुसी लिखोगे, एथे जस नंबर लिखोगे, ते लास्ट वाला जड़ा कॉलम है, ओदे विच तुसी अपने जनम दा साल लिखोगे, फिर उन्हों इसे डिफरेंट ट्रीक के देदा, तुसी एथे गुर्म की निमरल लेके, साल दे तौरते लेके, एथे सिर्फ नंबर लेके, ते मिननों पूरा जिकीन है के तुसी बहुत सोनी तरह लेवल छे विच पंजाबी सिखी होएगी, तुसी अपने आपते मान कर सकते हो, you can be proud of yourself, ते तुसी एक बड़ी अकंप्लिश्मेंट टाड़ी है एहे, लेवल छे करके, होन तुसी लेवल सत दे विच जाओगे, ते भी तानु रिकॉर्डड़ लेसन भी मिलनगे, तानु साधे टीचर बाध ड़ेडिकेशन देना पड़ाँ दे हानो पड़ाँ गे वी, ते तुसी पंजाबी सिख दे रहो, ते पंजाबी सिख के पंजाबी सिखाण वाली सिवा विच आओ, आसी तड़ा सारे आंदा वाईगुर जी का खाल सा वाईगुर जी की फते